गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम देखेंगे कि how to express the answer in simplest form. यहाँ पे कुछ लाइक क्वेश्चन आपको गिवन है five is to two by three and plus three is to three by four. Like आपको ये टू मिक्स फ्रैक्शन गिवन है और आपको क्या करना है, इनका एडिशन करना है, ठीक है। एडिशन करना है और जो आपका आंसर है उसको सिंप्लीफाई करना है, मिक्स फ्रैक्शन की फॉर्म में चेंज करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने बहुत ही ईजी मेथड आपको बताया था कि सबसे पहले हम होल पार्ट को सोल्व करेंगे। तो मीन्स क्या हो गया, फाइव प्लस थ्री, और जो हमारा फ्रैक्शनल पार्ट है उसको वन साइड सोल्व करेंगे भाई, five plus three eight into, अब ये दोनों डिफरेंट है तो क्या आ जाएगा आपके पास, थोड़ा सा इस तरीके से लिखेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, then cross multiply, four to जा एट, दिखाई देती हूँ आपका पता नहीं, थ्री इंटू थ्री मीन्स क्या हो जाएगा, एट इंटू टू फोर जा एट प्लस थ्री थ्री जा nine upon twelve, that will be eight into eight plus nine seventeen upon twelve, that is your answer. Okay, इस तरह से आपको सोल्व करना है, वेरी इजी पार्ट, और ईच एंड एवरी क्वेश्चन ऐसे ही करना है। एक मैंने सम का बता दिया, एक मैं सब्ट्रैक्शन का क्वेश्चन आपको बताने जा रही हूँ। वन मोर थिंग यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगी आप लोगों की कि यहाँ पे ये जो न्यूमरेटर की वैल्यू है ना, ये डिनोमिनेटर से ज़्यादा है। अभी क्या है, ज़्यादा। तो हमें क्या करना है बेटे, हमें इसको प्रॉपर फॉर्म में लेके आना है, ठीक है, क्योंकि बाद में आंसर में भी आपको इस फॉर्म में दिया होगा, ठीक है। और यहाँ पे ये ये है, ये क्यों है इसका कारण मैं बताती हूँ। यहाँ पे आपने क्या किया, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, सेवनटीन माइनस ट्वेल्व करोगे तो यहाँ पे वन इंक्रीज हो जाएगा, यहाँ पे कितना बचेगा, फाइव। ये कैसे है, क्योंकि जो भी आपका न्यूमरेटर होता है उसकी वैल्यू आपके डिनोमिनेटर से कम होनी चाहिए। तो आप क्या करोगे, सेवनटीन अपॉन ट्वेल्व करोगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व। अब आपके पास यहाँ आपके फाइव बाई ट्वेल्व फ्रैक्शन ये आई ना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये जो वन है इसको ऐड करना है, एट में वन को ऐड करोगे तो क्या बन जाएगा, नाइन फाइव बाई ट्वेल्व। बात समझ में आई, बात क्लियर हुई आपको? अगर आपको फ्रैक्शन ये यहाँ पे आपके न्यूमरेटर की वैल्यू डिनोमिनेटर से ज़्यादा होगी, आंसर ये भी होगा, बट आपको क्या करना है, न्यूमरेटर की वैल्यू को कम करना। वो कैसे करेंगे, जो भी आपका फ्रैक्शनल पार्ट है इसको ट्वेल्व से डिवाइड कर देना, तो कितना पे वन जा पे जाएगा, वन जा पे जाएगा, सेवनटीन माइनस ट्वेल्व करोगे तो फाइव बचेगा आपके पास। जो ये वन होल नम होल पार्ट आपके पास आया है, आपको एट में इसे ऐड करना है। बात समझ रहे हो, बात समझ में रहे? यहाँ पे आपको वन ऐड करना है, तब आपका फाइव बाई ट्वेल्व हो जाएगा, एट प्लस वन। बात समझ में आई, ठीक है। तो इसी वे में करना है, कंफ्यूज नहीं होना है। वैसे ये इजी मेथड है बिल्कुल। अगर फिर भी इसका अल्टरनेटिव मेथड बता देती हूँ मैं आपको, अगर आपको ऐसे नहीं करना है तो अल्टरनेटिव मेथड भी है। ये मेथड वैसे बेस्ट है, थोड़ा सा आपको थोड़ी समझ तो बनानी पड़ेगी, है ना? बाकी कैलकुलेशन बिल्कुल ईजी होती है इसमें। थ्री फाइव ज़ा fifteen plus two seventeen by three minus four three ज़ा twelve plus three fifteen by four. LCM लोगे ट्वेल्व, मल्टीप्लाई करोगे seventeen into four minus fifteen into three, क्या आ जाएगा? Sixty eight minus forty five upon, sorry plus है माइनस नहीं है, ठीक है, प्लस ट्वेल्व करेंगे तो five plus eight three, six plus four ten और वन इलेवन, ट्वेल्व करेंगे मिक्स फ्रैक्शन में तो डायरेक्ट भी आंसर आ जाएगा आपका nine is to five by twelve. Twelve nine जा one hundred eight, one hundred thirteen में से वन हंड्रेड एट लेस करोगे फाइव आपका बचेगा। बात समझ में आ रही है? या आप ये मेथड यूज़ किए कीजिए कर सकते हो अगर आपको इजी लगता है ये वाला मेथड तो, अदरवाइज़ आप होल पार्ट में भी इसे सोल्व कर सकते हो, ठीक है। तो दोनों मेथड मैंने बता दिए हैं, सबकी अपनी समझ होती है, जिस बच्चे को जो समझ में आता वो कर सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक आपको सब्ट्रैक्शन का भी करा देती हूँ। सब्ट्रैक्शन में क्या हो जाएगा बेटे, आपको क्वेश्चन गिवन है two is to three by fourteen minus one is to five by twenty one. Okay, यहाँ पे एक क्वेश्चन है आपका, तो इसको सोल्व करना है। मैं तो कहूँगी तो मेरे पास वही टू मेथड है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, two minus one into three by fourteen minus five by twenty one. Okay, यहाँ पे क्या बचा, टू माइनस वन वन, यहाँ से सोल्व करेंगे भाई। फोर्टीन और ट्वेंटी वन का आपको एलसीएम फाइंड आउट करना होगा, fourteen and twenty one, two seven जा फोर्टीन, ये नहीं हो रहा, इसको एज it is रहने दीजिए। थ्री सेवन जा सेवन वन जा, क्या आ गया, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, तो एलसीएम क्या आ जाएगा फोर्टी टू। सोल्व करेंगे, थ्री इंटू फोर्टीन थ्री जा फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, थ्री आ जाएगा minus five into twenty one two जा forty two, one is two three three जा नाइन माइनस फाइव टू जा टेन, फोर्टी टू। सोल्व करेंगे तो बेटे क्या आ जाएगा आपका answer, minus one is to minus one is to one by forty two. आपका आंसर ये भी हो सकता है, और अल्टरनेटिव मेथड से भी मैं आप इसको ये क्वेश्चन समझा देती हूँ कि आप कैसे करोगे। गिवन है two is to three by fourteen minus one is to five by twenty one. Solve करेंगे तो फोर्टीन टू जा twenty eight plus three thirty one by fourteen minus twenty one जा twenty one plus five Twenty six upon twenty one. LCM तो आपने ऑलरेडी निकाल लिया है, क्या हो जाएगा? Forty two. That is thirty one minus, थोड़ा सा नीचे लिखती हूँ, forty two, thirty one into fourteen three ज़ा माइनस ट्वेंटी सिक्स इंटू ट्वेंटी वन टू ज़ा। सोल्व करेंगे क्या आ जाएगा? थ्री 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 ज़ा नाइन माइनस टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर और one five, means thirteen sorry three minus two one, nine minus four, forty one upon forty two. Solve करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास? सोल्व करेंगे तो भाई आपकी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे one is to one by forty two, है ना? One is to one by forty two कैसे आई यहाँ पे वैल्यू आपकी? यहाँ पे वैल्यू आई आपकी फोर्टी टू है, फोर्टी टू वन जा फोर्टी टू। एक मिनट, क्यों सोल्व कर रहे हैं हम? कम है ना, न्यूमरेटर ज़्यादा होता तभी तो लेके जाते, फोर्टी थ्री होता तभी सोल्व करते तो आंसर डायरेक्ट आ जाएगा ये। ठीक है, ये आंसर आया है, फिर से कंफ्यूज नहीं होना है। देखो वैल्यू कम है इसलिए लेके आए, forty one upon forty two है ना, यहाँ भी तो वही बात है। Minus one is to one by forty two का क्या मतलब है? वही मतलब तो है कि जो भी यहाँ पे वैल्यू होगी वो फोर्टी टू से वन लेस होगी। मतलब यहाँ माइनस वन है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जो भी वैल्यू होगी वो इससे वन कम होगी, means forty one upon forty two. यहाँ पे वन माइनस होने का मतलब है जो भी यहाँ पे वैल्यू आएगी आपकी फोर्टी टू से कम होगी, फोर्टी टू से वन कम होगी, वन है। अगर ये वैल्यू ऐसे होती minus two is to one by forty two, तो इट मीन्स यहाँ पे जो वैल्यू रहेगी वो क्या रहेगी, thirty nine by forty two. ये मैं इसलिए तुम्हें डिफरेंट मेथड बताने की कोशिश कर रही हूँ बच्चा, ताकि आपको न्यू मेथड पता चले। आप रट लेते हो एक मेथड को, मतलब और कुछ समझना ही नहीं चाहते। मैथ सीख रहे हो तो थोड़ा लॉजिकल होना चाहिए। तो minus one is to one by forty two को हम क्या लिख सकते हैं, forty one upon forty two. मैं अपनी तरफ से बेस्ट लॉजिक यहाँ से न्यू न्यू मेथड निकाल के लाती हूँ, ताकि आपको पता चले कि एक जो कोई रिजल्ट आपके पास आ रहा है तो वो कैसे आ सकता है, कितने डिफरेंट वे से आ सकता है। ठीक है, फिर भी मैंने दोनों मेथड आपको बताए हैं, जो आपको बेस्ट लगता है वो आप कीजिए। ओके।